नमस्कार बच्चों, मेरा नाम प्रदीप सिंग भाटिया है और आज मैं आपको ग्यारवी कक्षा के अर्थ शास्र का सात्वा अध्याय रोजगार संब्रिद्धी का दूसरा भाग पढ़ाऊंगा पिछले भाग में मैंने आपको बताया था कि भारत में रोजगार की स्थिती विविन शेतरों में कैसी है भारत में श्रमबल कितना है महिला श्रमबल तथा पुरुष श्रमबल गरामीन शेतरों में तथा शहरी शेतरों में कितना है हमने पिछले भाग में यह भी पढ़ा था कि सुव नियोजित व्यक्तियों का कितना प्रतिशत विभिन शेत्रों में लगा हुआ है एवं भाड़े के मजदूर विभिन शेत्रों में कितने हैं भारत में संगटित शेत्र असंगटित शेत्र में काम करने वाले विभिन श्रमिकों की स्थिति यह सब हमने इसी अध्याय के पिछले भाग में पढ़ा था आज मैं आपको भारत की बेरोजगारी की स्थिति के बारे में बताऊंगा कि भारत में बेरोजगारी कितनी है भारत में बेरोजगारी किन किन रूपों में पाई जाती है बेरोजगारी किसी भी अर्थवयस्था के लिए एक श्राप के समान है किसी भी देश में बेरोजगारी उस देश के विकास में बहुत बड़ी रुकावट है प्रतेग देश पून रोजगार की स्थिती को प्राप्त करने के लिए कई प्रकार की योजनाएं बनाता है, कई प्रकार की क्रियाएं करता है बेरोजगार कौन होता है ? आप समस्ते हैं बेरोजगार, बेरोजगारी के अंतरगत बेरोजगार बेरोजगार वह व्यक्ति को माना जाता है जब वह प्रचलित यानि जो भी बाजार में मजदूरी की दर चल रही है उस पर काम करने के लिए तैयार है इच्छुक है परन्तु उसे काम नहीं मिल पाता बेरोजगारी का होना कहीं न कहीं यह भी दर्चाता है कि मानव पूंजी का पून एवं कुशलतम प्रियोग नहीं हो रहा विश्व में कई अर्थविवस्थाएं ऐसी हैं जहां श्रमिकों की कमी है वह चाते हैं कि उनके यहां श्रमिक हों और अधिक श्रमिक हों ताकि उन श्रमिकों के प्रियोग से वह मानव पूंजी का निर्मान कर सकें और मानव पूंजी कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से उत्पादन में सहायक होती है पून एवं कुशलतम प्रियोग मानव पूंजी का तभी हो सकता है जब एक देश में पून रोजगार हो अब कुछ लोग बाजार में अर्थ विवस्था में ऐसे भी होते हैं जो स्वेच्छा से बेरोजगार रहते हैं उनके स्वेच्छा से बेरोजगार होने के कई कारण हो सकते हैं जैसे कि जो कार्य वह करना चाहते हैं जिस कार्य में वह निपुण हैं वह कार्य उन्हें प्राप्त नहीं हो पाता या फिर जो मजदूरी दर जो वेतन वो पाना चाहते हैं वह वेतन नहीं पा पा रहे हैं वह जिस क्षित्र में कार्य करने के इच्छुक हैं वह क्षित्र उन्हें नहीं मिल पा रहा ऐसा भी हो सकता है कि जहां वो काम कर रहे हैं वह उनके घर से दूर हैं ऐसे लोग स्वेच्छिक बेरोजगार कहलाते हैं इसे एक्षिक बेरोजगारी भी कहते हैं और इस प्रकार की बेरोजगारी को अर्थविवस्था की कुल बेरोजगारी में नहीं लिया जाता जब हम बेरोजगार व्यक्तियों की बात करते हैं तो हम उन व्यक्तियों की बात करते हैं जो 15 से 60 वर्ष की आयू के व्यक्ति हैं 15 से 60 वर्ष की आयू के भारत में बेरोजगारी को दो भागों में बाटा जाता है एक गाउं में जो बेरोजगारी है जिसे हम ग्रामीन बेरोजगारी कहते हैं दूसरा शहरी बेरोजगारी ग्रामीन बेरोजगारी के अंतरगत कई प्रकार की बेरोजगारी आती है जैसे अध्रिश्य बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी, इत्यादी इसी प्रकार शेहरी बेरोजगारी में और द्योगिक बेरोजगारी और शिक्षा की बेरोजगारी जिसे शेक्षिक बेरोजगारी कहते हैं ग्रामीन बेरोजगारी का मुख्य कारण यह है कि भारत के गाउं में आज भी लगभग 58 प्रतीशत से अधिक श्रमिक कहीं न कहीं क्रिशी शेतर में लगे हुए हैं तथा क्रिशी शेतर मौसम पर निर्भर करता है मौसम में परिवर्तन होने से कहीं न कहीं फसलों के उत्पादन में परिवर्तन होता है जिस से किसानों की आए में भी परिवर्तन होता है और इसका सीधा प्रभाव उनके रोजगार पर पड़ता है ग्रामीन बेरोजगारी के अंतरगत पहले आती है खुली बेरोजगारी क्रिशी शेतर में ऐसे बहुत से भूमी हीन शमिक हैं जो खुले रूप से कारे की खोज कर रहे हैं इसके अंतरगत वहे श्रम्बा लाता है जिसे काम के अफसर नहीं मिलते हैं जो कि उन्हें नियमिताय दे सके हैं ग्रामेड बेरोजगारी में अगली आती है मौसमी बेरोजगारी यह बेरोजगारी सामान्ने है हमारे किसान एक वर्ष में तीन से आठ महीने तक बेरोजगारी रहते हैं क्योंकि प्रतेक फसल का एक समय होता है जिस समय से पहले उस फसल की कटाई नहीं हो सकती और वहे इस समय में व्यकल्पिक व्यवसाय ढूंडते हैं परन्तु उन्हें ऐसे अफसर प्राप्त नहीं हो पाते उस समय अंतराल में अपने परिवार की आवश्यक्ताओं की पूर्ती के लिए कहीं न कहीं किसान को एक श्रमिक को कुछ धन की आवश्यक्ता होती है जिसके लिए वह कई प्रकार के कारे करने के लिए तैयार भी होता है लेकिन संसाधनों की सीमितता के कारण उसे रोजगार प्राप्त नहीं हो पाता ग्रामिन शेतर में प्रमुख रूप से प्रचन बेरोजगारी पाई जाती है इसे चिपी हुई बेरोजगारी भी कहते हैं भारत में भूमी पर जनसंख्या का दबाव बहुत अधिक है इसके परिणाम सुरूप प्रती व्यक्ति उत्पादक्ता गिरती है चिपी हुई बेरोजगारी अर्थात प्रचन बेरोजगारी वहस्तिती होती है जहां श्रमिक काम करते हुए नजर आते हैं परन्तु उनकी सिमांत उत्पादक्ता शुन्य या रिनात्मक होती है इसे मैं आपको एक उधारन की सहायता से समझाता हूँ जैसे एक खेत में फसल के उत्पादन के लिए फसल के लिए चार मान लीजे पांच व्यक्तियों की आवश्यक्ता है जबकि वहां पांच से अधिक व्यक्ति कारे कर रहे हैं साथ व्यक्ति कारे कर रहे हैं इस अवस्था में दो व्यक्ति प्रचन बेरोजगारी के अंतरगत आते हैं अब आगे हम पढ़ते हैं शहरी बेरोजगारी शेहरों तथा कस्बों में बहुत से व्यक्ति नौकरी ना होने से पीडित है इसके अंतरगत और द्योगिक बेरोजगारी, शेक्षिक बेरोजगारी और तक्नीकी बेरोजगारी आती है शेहरी बेरोजगारी के अंतरगत कौन-कौन सी बेरोजगारी आती है और द्योगिक जो उद्योगों में पाई जाती है शेक्षिक बेरोजगारी तकनीकी बेरोजगारी और द्योगिक बेरोजगारी में उन व्यक्तियों को शामिल किया जाता है जो उद्योगों में खनिज शेतर में यातायात व्यापार निर्मान शेतर में काम करने के इच्छु और दोगिक शेतर में बेरोजगारी की समस्या जनसंख्या में वृद्धी है, शेहरी शेतरों में श्रमिकों की पूर्ती बढ़ गई है, परंतु उनके लिए शेहरी शेतरों में रोजगार की उपलब्धता नहीं है, जिसके कारण वह बेरोजगार हो जाते हैं, शेहरी शेत्रों में शेक्षिक बेरोजगारी भी पाई जाती है शेहरी शेत्रों में शेक्षिक बेरोजगारी एक सामान्य स्थिती है शेहरों में शेक्षिक बेरोजगारी प्रमख रूप से मध्यम वर्ग के लोगों को प्रभावित करती है स्कूल में, कॉलिजों में, शेक्षिक संस्थाओं में लोगों के बढ़ते प्रवेश के कारण शेक्षिक बेरोजगारी और अधिक हो गई है शेहरों में लोगों को उस प्रकार के रोजगार प्राप्त करने में समस्या होती है जिसमें की उन्होंने पढ़ाई की है वह पढ़ाई जिस तरीके से जितनी करते हैं उस तरीके की उन्हें नोकरी नहीं मिल पाती जिसके कारण शेक्षिक बेरोजगारी जन्म लेती है शेहरी बेरोजगारी में अगला आता है तक्नीकी बेरोजगारी हम जानते हैं कि समय अनुसार समय आगे बढ़ता जाता है तो नई नई तक्नीकों का विकास होता है और कुछ लोग इन तक्नीकों का ज्यान नहीं ले पाते हैं अब कोई भी व्यक्ति यदि नई तक्नीक के साथ नहीं चलेगा तो वह उसे नहीं चला सकता वह उस पर काम नहीं कर पाएगा जिसके कारण वह अगुशल रह जाएगा और वह बेरोजगार हो सकता है तक्नीकी बेरोजगारी का एक दूसरा पहलू भी है जब अर्थवेस्था में बाजार में नई तक्नीक आती है तो वह प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से कहीं न कहीं काम करने वाले श्रमिकों की संख्या को कम कर देती है यह बेरोजगारी आज के समय में किसी भी अर्थवेस्था में एक प्रमुख क्षेत्र में पाई जाती है जैसे तक्नीक भारत में बढ़ती हुई बेरोजगारी के कई कारण है और इसका सबसे प्रमुख कारण जनसंख्या में व्रिद्धी भारत में जनसंख्या में होने वाली वृद्धी केवल बेरोजगारी का ही प्रमुख कारण नहीं है कई अन्यक्षेतरों का भी प्रमुख कारण है जनसंख्या में वृद्धी के कारण बेरोजगारी होती है लोगों को अच्छे व्यवसाय नहीं मिल पाते संसाधनों का पूर्ण प्रियोग नहीं कर पाते इसी प्रकार से बेरोजगारी का अगला कारण है क्रिशी जो की एक मौसमी वेफसाय है क्रिशी शित्र में किसान को जो भी आये प्राप्त होती है वे निश्चित नहीं है उसमें कहीं न कहीं परिवर्तन होता रहता है और यह परिवर्तन पूरों रूप से मौसम पर निर्भर करता है अगला आता है सीचाई सुविधाओं में कमी आज भी हम देखते हैं ग्रामेंड शेतरों में किसानों को जितनी बिजली पानी की आवश्यकता है उतना उन्हें नहीं मिल पाता भारत में कहीं न चहीं आर्थिक विकास की दहीमी गती भी बेरोजगारी को जन्म देती है पहले लहू उद्धियोग, कुटिर उद्धियोग कही न कहीं लोगों को रोजगार प्रदान करते थे जिसके अंतरगत लोग घरों में रहकर तोकरी बनाते थे, लिफाफे बनाते थे और कई अन्य छोटे उद्धियोग चलाते थे परन्तु अब धीरे-धीरे कुटिर उद्धियोग, लगू उद्धियोग खतम होते जा रहे हैं अगला कारण है संयुक्त परिवार प्रणाली आज भी कई शित्रों में, कई राज्यों में, कई जगा संयुक्त परिवार प्रणाली चलती है जिसके अंतरगत परिवार के बहुत अधिक सदस्य एक साथ रहते हैं जिससे होता यह है कि परिवार के केवल एक या दो व्यक्ति ही पूर्ण रूप से कारे करते हैं और उस परिवार के अधिक लोग उन दो व्यक्तियों पर निर्भर रहते हैं इन कारणों में सबसे प्रमुख कारण जनसंख्या ही है जनसंख्या में होने वाली व्रिद्धी आज के समय में भारत में जनसंख्या व्रिद्धी दर थोड़ी सी कम हुई है परंतु कुल जनसंख्या में लगातार व्रिद्धी होती जा रही है यह सबी कारण कहीं ना कहीं बेरोजगारी को जन्म देते हैं मौसम यदि अच्छा होगा वातावरन अच्छा होगा तो कृषी शेतर में उत्पादन बढ़ेगा और ऐसा ही इसके विपरीत भी होता है भारत में बेरोजगारी के कई आर्थिक और सामाजिक दुश प्रभाव हैं भारत में बेरोजगारी के कारण बहुत बुरे प्रभाव भी पढ़ते हैं जिन में से मुख्य है निर्धनता गरीबी लोगों को यदि रोजगार नहीं मिलेगा आय नहीं मिलेगी तो वह कहीं ना कहीं गरीब होंगे निर्धन होंगे मानविय संसाधनों की हानी बेरोजगारी की स्थिति में कही ना कही लोगों का पून रूप से प्रयोग नहीं हो पाता जिससे मानविय संसाधनों की हानी होती है उत्पादकता घट जाती है उत्पादन ख्षमता कम हो जाती है यह भी कहीं न कहीं उत्पादन या समाज इन सब पर बुरा प्रभाव डालता है जिसे हम सामाजिक और शांती भी कहते हैं हम जानते हैं कि यदि लोगों को रोजगार नहीं मिलेगा रोजगार के अवसर नहीं मिलेंगे तो वह कहीं न कहीं रोजगार प्रात करने के लिए कई गैर कानूनी कार्य भी करने लगते हैं जिसका समाज पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है बेरोजगारी के कारण वर्ग संघर्ष भी होता है वर्ग संघर्ष मतलब यह अमीर है यह गरीब है जो एक खाई के समान है यह समाज में असमानता को जन्म देता है भारत में सरकार द्वारा बेरोजगारी को दूर करने के लिए कई योजनाएं बनाई गई हैं जैसे स्वन जैनती ग्रामीन स्वरोजगार योजना मनरेगा जिसके अंतरगत सौ दिन का कार्य अवश्य प्राप्त होता है इसी प्रकार से एकी कृत ग्रामीन विकास योजना स्वन जैनती शहरी रोजगार योजना राश्य ग्रामीन रोजगार योजना जुआहर रोजगार योजना ऐसी कई योजनाएं हैं जो सरकार द्वारा प्रती वर्ष या कुछ समय के बाद अर्थवेस्ता में लागू की जाती है सरकार द्वारा बेरोजगारी को दूर करने के लिए इन सभी नीतियों का पूर्ण रूप से अच्छे से लागू नहीं हो पाती इन्हें पूर्ण रूप से लागू होने में कुछ समय लगेगा और यह समय अंतराल कितना होगा यह हम भी नहीं जानते आने वाले समय में हो सकता है कि अर्थवेस्ता में भारत में संसाधन बड़े कहीं न कहीं विदेशी निवेश हो लोगों को रोजगार के अफसर प्राप्त हो लोगों के रहन सेन के स्थर में सुधार हो परन्तु इसमें बहुत अधिक समय लगेगा और इसका सबसे प्रमुख कारण यह है कि अर्थवेस्ता में भारत में जनसंख्या बहुत अधिक है जनसंख्या का दबाव भारत में प्रतेक्षेतर पर बुरा प्रभाव डालता है आशा करता हूँ आपको आज का अध्याय अच्छा लगा होगा आपको समझ में आया होगा नमस्कार खमकार वह द्यूखक में प्रतों है यह जया कनूंद्या करते आपको समझा करता है यह जvit ़मत वा यह बापको समझा कम आपको समझा आपको समया वह रलाता है झाल झाल